मित्रों हिंदु धरम में गाय यानी गो को माता का दर्जा दिया गया है ऐसे में आप सभी ने देखा होगा कि सुबह सुबह गाय को लोग रोटी खिलाते हैं परंतु क्या आपने कभी ये सोचा है कि गाय को रोटी क्यों खिलाई जाती है और इससे खिलाने वाले पर क्या प्रभाव पड़ता है अगर नहीं तो आज की इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें यहाँ आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि गाय को रोटी क्यों खिलाई जाती है मित्रों इस प्रिशन का उत्तर हमारे हिंदू सास्त्र में विस्तार से दिया गया है मित्रों ऐसा माना जाता है कि गाय में 33 कोटी देवी देवताओं का वास होता है और साथ ही रिगवेद में गाय को अवध्या कहा गया है और बताया गया है कि यह है रुद्र देवों की माता, वसु देवों की कन्या, आदित्य देवों की बेहन और अमरित्र्व का केंद्र है ऐसे में गाय को रोटी खिलाने के कई फायदे धरम गरंथों में बताए गए है तो चलिए मित्रों जानते हैं गाय को रोटी खिलाने के फायदे मित्रों माना जाता है कि जो लोग गाय को रोटी खिलाते हैं उनको पीडी दर पीडी उनती मिलती जाती है या फिर उनका विकास होता है जिसका अर्थ ये हुआ कि वे हर प्रकार की सुख और सुवधाईं प्राप्त कर लेते हैं और उनके बच्चे काफी बहतरीन जीवन जीते हैं इसलिए अगर आप भी उन्नती करना चाहते हैं और आपकी तरक्की नहीं हो रही तो आपको भी हर रोज गाय को रोटी खिलानी चाहिए इसके अलावा शास्त्रों में ये वी वर्नित है कि गाय को गुड के साथ रोटी खिलाना काफी फायदेमंद होता है आना गया है कि अगर आप गाय को गुड के साथ रोटी खिलाते हैं तो आपको आलोकिक शक्तियों का फायदा मिलता है ऐसा करने से लोकिक और अलोकिक दोनों प्रकार के फलों की प्राप्ति होती है मित्रों गाए को रोटी खिलाने का एक फायदा यह भी है कि यह बिगड़े काम बनाने में मदद करती है इसे आप ऐसे भी समझ सकते हैं जैसे कि कोई कार करने के लिए आपने बहुत कड़ा परिश्रम किया हो लेकिन उसके बाद भी आपको कोई सफलता प्राप्त ना हुई हो ऐसी स्थिती में गाय को गुड के साथ रोटी खिलाएं आपके बिगडे हुए काम बनने लगेंगे इसके अलावा शास्तरों में यह भी बताया गया है गाय को रोटी खिलाने से आपको हर शेत्र में सफलता मिलती है मित्रों आपको ऐसे बहुत से लोग मिलते होंगे जो पुन्न कमाने के बहुत इच्छुक हैं ऐसे लोगों को आप यह सला दे सकते हैं कि वे गाय को रोटी खिलाएं और गौधान करें धरम गरंतों की माने तो इसी दान को सबसे बड़ा दान माना गया है देखा जाए तो हर मनुष्च की कोई न कोई इच्छा होती ही है जिसे वो पूरा करने की हर चुकार कोशिश करता है लेकिन बहुत से लोगों की इच्छाएं अधूरी रह जाती है यदि आप भी उन में से एक हैं तो आपको गाय को रोटी खिलाना शुरू कर देना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से जल्दी आपकी इच्छा पूर्ण होने की संभावना है और अगर आपको यह लग रहा है कि आपके ग्रहे भी खराब हैं तो उसका भी सरल उपाय यही है कि आप गाय को रोटी खिलाना शुरू कर दें गरंतों में यह भी वर्णित है अगर आप गाय को रोटी खिलाएंगे तो आपका ग्रहे दोश भी समाप्त हो जाएगा और ग्रहे आपकी साहता करने लगेंगे और अगर आपको यह नहीं पता कि आपके ग्रहे अनुकूल है प्रतिकूल तो आपको पहले किसी ग्याने पुरुष या सज्जन से इसके बारे में पता करना चाहिए जो लोग मानसिक रूप से परिशान रहते हैं वह कभी शान्त नहीं रह पाते ऐसे लोगों को भी गाय को रोटी देनी चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपके अंदर की नकारात्मक उरजा खत्म होती है और सकारात्मक सोच बढ़ती है यदि आप भी अपने मन को शान्त करना चाहते हैं और उस शान्ती का आनंद लेना चाहते हैं तो गाय को रोटी देना ना भूलें मित्रों जो लोग गरीब हैं या जिनके व्यापार में अच्छा मुनाफ़ा नहीं हो रहा उनको भी गाय को रोटी देनी चाहिए हमारा यह कहने के पीछे कारण यह है क्योंकि गाय को रोटी खिलाना आपकी गरीवी को दूर करता है और संपत्ती के बढ़ानी का कारण बनता है इसको और अधिक प्रभावी बनाने के लिए हर गुरुवार के दिन गाय को रोटी पर गुड़ या हल्दी लगा कर खिलाएं इससे आपको व्यापार में और तरक्की मिलेगी और आपके बिगड़ते काम भी बन जाएंगे मित्रों अगर आप यह सोच रहे थे कि गाय को रोटी खिलाने के सिर्फ यही फायदे हैं तो बता देंगी शास्त्रों में तो यहां तक लिखा गया है कि गाय को रोटी खिलाने से पितर दोश दूर होते हैं पितर दोश का मतलब होता है जो लोग मर गए हैं वो मरने के उपरांत किसी नीच योनी में चले गए हैं और वे वहाँ पर काफी कष्ट भुगत रहे हैं इस तरह से प्रेत ही पितर दोश पैदा करते हैं वे चाहते हैं कि आप ही उन्हें नीच योनी से बाहर निकालें जिसके उपाय सरूप गाए को रोटी खिलाने से उनको शांती मिलती है तो मितरों आज का वीडियो देखने से आप यह तो समझ गए होंगे कि गाए को रोटी क्यों खिलाई जाती है और उसके क्या-क्या लाब अगर समझ आ गया हो तो इस वीडियो को खुद तक सीमित ना रखें इसे अपने मित्रों और रिष्टेदारों के साथ साज़ा करें ऐसी ही और भी धर्मिक वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ सेयर करें